रात को बुलाई एंबुलेंस सुबह पहुंची गाउं, रास्ते में हो गया प्रसव कोलारस अदुन विभाग के गाउं पाड़ोवा इश्वरपुरा में रात एक प्रसूता को प्रसव पीड़ा होने पर उसके स्वजनों ने 108 एंबुलेंस को फोन लगाया एंबुलेंस दूसरे दिन सुबह उसके गाउं पहुंची, देर से एंबुलेंस पहुंचने का परिणाम यह हुआ कि प्रसूता का सड़क पर ही चलती एंबुलेंस में प्रसव हो गया खास बात यह है कि कोलारा शेत्रव महज एक माह के भीतर 108 एंबुलेंस द्वारा वरती गई यह दूसरी लापरवाई है पिछले माहा बेरखेडी गाउं में एंबुलेंस नहीं पहुचने के कारण एक प्रसुता की मौत हो गई थी ग्राम पाड़ोदा ईश्वर पुरा निवासी प्रसुता सुखवती आदिवासी को बुधवार की रात प्रसुत पीडा हुई तो उसके सजनों ने रात 11 बजे 108 पर कॉल कर एंबुलेंस बलाई फोन पर उन्हें आश्वरस्ति किया गे कि जल्दी एंबुलेंस उनके घर पहुच जाएगी एंबुलेंस के इंतजार में सुखवती रात बर प्रसुत पीडा के कारण घर पर इटड़पती रही एंबुलेंस एंसी ही सुबह 8 बजे सुखवती को स्पिताल पहुचाने के पहुची एंबुलेंस से जब प्रसुता को कोला रहा स्वास्ते के लाया जा रहा था तभी रास्ते में सुखवती को रास्ते में असुरक्षित प्रसव हो गया सुखवत पहलू यह रहा कि इस प्रसव के दौरान किसी तरह की कोई गंभीर पड़सिती सामने नहीं आई है अन्य था जच्चा बच्चा की जान भी खत्रे में पढ़ सकती थी रात बहर सड़क पर इंतजार करता रहा पती एंबुलेंस का कहीं रास्ता ना भटक जाए इसी के चलते सुखवती का पति रात भर गाउं के बहाँ सड़क पर बैठा-बैठा इंतजार करता रहा है उसे एमर्जिंसी सेवाओं के भरोसी लोगों की जान संकट में पढ़ रही है क्यों जाती से हो कहा रहते हो ग्राम 15-15 इसर पर तो आप यह डिलिवरी हुए क्यों है आप इनके पत्नी है तो डिलिवरी कहा पर हुई है अच्छार क्यों सामें से क्यों नीजिए अजिए आप गारी नहीं सी तो कौन सी गाड़ी को फोन लगाया था तो कब पहुंचिया ये तो रात को गया रवाज फोन लगाया और सुबारी पहुंचिया नहीं तो जिसके डिलेवरी के किस जगा कौन से गहां पर हो गाई ती तो आपकी डिलेवरी किस की होने वाली थी अंपर आपकी अच्छा तो ले आए अस्पताल कहां पर होई डिलेवरी कि घराई पर कि अस्पताल में और गाड़ी में अच्छा तो इतनी जिए लेट क्यों आए आप गाड़ी लेट पहुंची तो जाय में अच्छा अच्छा एम्बूलेंस लेट पहुची एसलिए एम्बूलेंस में टेलेवरी हो गई